अलाहिर रह्मानी रहीम, असलाम अलेकुम, आज मैं आपको मतन पाया सिखाऊंगी बनाना बहुत ही असान तरीके में, इसकी मैं आपको एक डिफरेंट रेस्पी दूँगी, आप इस रेस्पी को जरूर ट्राइ कीजेगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, मैंने यहां पर एक अच्छी तरह से बुन चुका है, इसमें मैं अब छे अदद पाय एड करूंगी, जिनको मैंने अच्छी तरह से दो के रखा था, इसी के साथ इसमें मैं 1 टेबल स्पून सॉल्ट एड करूंगी, सॉल्ट अब अपने हिसाब से एड कीजेगा, अब इतना इसको फ्राइ करे 1 टेबल स्पून दनिया पाउडर, 2 टी स्पून हल्दी, 1 टेबल स्पून कश्मीर रेड चली पाउडर, इन सब मसालों को बुनने के लिए हम इसमें 1 अब कप पानी एड करेंगे, और मसालों को पायों के साथ अच्छी तरह से बुनेंगे, देखे मसाले अच्छी तरह से बुन चुके हैं, अब हम इसमें 1 कप दही एड करेंगे, और इनको और बुनेंगे जब तक तेल उपर न आ जाए, तेल ऊपर आ चुका है, अब हम इसमें पानी एड करेंगे, यहां पर मैंने दो गिलास पानी इसमें एड किया है, देखे पाए हमारे उबल रहे है अब हम इसमें स्टीम रखेंगे दो विसल तक इसको हम हाई हीट पे पकाएंगे और दो विसल के बाद इसको हम बिल्कुल स्टुल आँच पे पकाएंगे थर्टी मिनट्स तक यह डिपेंड करता है आप कैसे पाए ले रहे हैं अगर आपको लगे थर्टी मिनट्स से जादा तो आप उससे जादा पका सकते हैं देखे थर्टी मिनट्स हो चुके हैं हमने प्रेशर कुकर कोल दिया है अब हम इसमें वन टेबल स्पून दनिया एड करेंगे वन टेबल सब चीज उनको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से पाए हमारे रडी हो चुके हैं अब हम इनको डिश आउट करेंगे आप इनको नान के साथ चावल के साथ ले सकते हैं यह बहुत ही मज़ेदार लगते हैं अगर आपको मेरी यह रस्पी पसंद आई हो तो मेरी चनल को लाइक शेर सबस्क्राइब जरूर कीजेगा थंक यू फ़ वाजग है